अगर निफ्टे में देखते हैं तो मिने आपको बोला था सो के ऊपर आपको आखे बन करके बाई करना है और फिर से अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो 18230 के ऊपर तो आपको और बाई करना है और बड़ी तो एक्जैक्टली यही पर उसने रिजिस्टन्स लिया और वहाँ पर बंद हुआ है जैसे मैंने बोला मंतली क्लोजिंग जो भी कैंडल का है लास्ट एक्सपारी का ओके तो वह क्लोज के आसपास बंद हुआ है तो वैसे ही वर्क हुआ जैसे हमें चाहिए था यहाँ पर अगर पासर के ऊपर अगर बाई करते हैं आपको यहाँ पे 100 पॉइंट मिले लेकिन अपका टारगेट था 800 के आसपास 700 के आसपास ठीक है तो आपका यहाँ पर स्टॉप्लास हीट हुआ होगा जस्ट 50 पॉइंट को स्टॉप्लास हीट हुआ है बैंक निफ्ट में और 50 स्टॉप्लाइब यह एंटीन वन सिच्टी थी के आसपास तो उसको नहीं जाना है आटा दोसों के ऊपर तो आटारा दोसों के ऊपर अगर यहाँ देखते ऑप्शन चैन में यह अप्शन चैन आप बता रहे है आटा दोसों में अच्छा रेजिस्टेंस रहेगा तो एल है कि मार्केट ओपर गल जा सकता है तो गलका का ओपनिंग बड़ा इंपॉर्डबं अलड और इंपर जाता है आग आटा हजार दोसों तीज के उपर sustain करता है आखे बंद के रिखर कर लो क्योंकि यह resistance है यह resistance है और 230 के उपर अगर sustain करता है तो आपको बढ़ा राली मिल सकता है ठीक है सो पॉइंट भी राली मिल सकता है क्योंकि आटरा दोसों के जो भी जो भी कॉल शॉट से रहे वह से भार निकल जाएंगे लेकिन यह आपको अच्छा देखना है कि यह स्पॉर्ट निफ्टी जो है यह स्पॉर्ट निफ्टी भी आटरा दोसों के उपर sustain होना चाहिए ठीक है लेकिन अगर यह मार्केट तो मार्केट को पर रिचाना पड़ेगा और जो भी दोस्तों के नीचे होने के बाद आपको इसके नीचे आपको short करना है मतलब 18, 175 के आसपस आपको short करना है और उपर बस 30 point को stop loss रखना है तो हमारा stop loss हो जाएगा around 18, 205 के आसपस और नीचे उसको छोड़ देना है target के लिए यहाँ पे तो around आपका target रहेगा 18, 100 के थोड़ा सा ऊपर ठीक है तो आपको around 75 points मिल सकते short में और अगर flat करेंगे आपको buy मिल रहा है तो मैंने आपको बोला कि 18, 230 के ऊपर आपको buy करना है और stop loss रखेंगे 200 के आसपस ठीक है तो आपका around 30 point का stop loss रहेगा ऊपर आप 1, 2, 2, 3 भी target ले सकते है यह करेंगे अगर market flat gap open होता है ठीक है लेकिन अगर market gap open होता है gap open होता है तो immediately trade मत लो थोड़ा सा उसको sustain करने तो उसका movement देखो और नीचा आके फिर से इसका support लेगा ऊपर चाहता है तो आपको यहापर buy करना है around 18 to 40 के आसपस आप buy कर सकते हो और आपको stop loss करके close के थोड़ा सा नीचे लगना हो होगा मतलब 204 के आसपस लगना होगा 30-35 पॉइंट का stop loss हो जाएगा और उपर उतने आप बड़ा target ले सकते हो मतलब around 300 के आसपस भी आप target ले सकते हो अगर market में gap down हो जाए तो momentum देखना है momentum अगर ऊपर वाला है और यहां का अगर वो resistance लेके नीचे जा रहा है तो आप यह आप फिर से shot कर सकते हो 18-165-70 के आसपस आप shot करेंगे उपर आपका 30-point stop loss रहेगा और नीचे उतना ही target ले सकते हो और 1-2 भी ले सकते हो लेकिन यह को शॉट कर देट रोला सा risk हो जाए और वाइक कमर कर जाता लग रहा है ठीक है लेकिन जो भी रूस में आपको बता है जो आपको बाहर निकलना है कोई भी होल्ड नहीं करेंगा ठीक है स्टॉप्लास है विट हुआ बाहर निकलना है target हुआ exit करके बाहर निकलना है यूँकि आपको जो भी रिस्क रोड में देता हो और 1-2 1-3 के आसपस देता हो तो इस टाइप का प्लैन कर सकते है अगर निफ्ट तो अभी market अगर निफ्टी ऊपर जाता है तो bank निफ्टी at least इस monthly closing के आपस पच जा सकते है अगर बड़ा movement अगर होता है तो बड़ा movement अभी होता है जब short-coring आती है जब भी call seller और put seller loss book करते तब एक बड़ा rally आपको मिल सकता है तो अगर call short seller loss book करते तो आपको बड़ा rally मि के आसपास तो अगर daily candle देखते है bank निफ्टी का तो bank निफ्टी में थोड़ा सा risky trade रहेगा यहाँ पर अगर देखते हो इसने अभी तक वो level या फिर वो range break नहीं किया है तीक है वो range break करना बहुत important है और range है around 42800 के ऊपर अगर वो break करता है तो वो सीधा जाएगा हमारे monthly औ और एक्सपारी लास्ट एक्सपारी की closing के आसपास ठीक है तो अभी कैसे प्लाइन करेंगे इस में जाते हैं तो अभी nifty दिखा रहा है positive sentiment और bank nifty दिखा रहा है negative sentiment तो अभी क्या कर सकते है तो bank nifty में अगर market flat open होता है ठीक है थोड़ा रुख जाओ ठीक है अगर अगर ये break हो जाता है ठीक है ये high break हो जाता है तो आप buy कर लो 42600 के आसपास और 50 point का stop loss रखतो that's it ठीक है ये थोड़ा इसकी ट्रेड है लेगी ले सकते हो और हमारा target रहेगा 42800 के आसपास अगर ये 42800 क्रोस करके यहाँ पर क्रोस करके अगर market sustain होता है तो 42850 के आसपास फिर से buy कर लेना 60 point का stop loss रख लेना और उपर आपको सीधा यहाँ पर दिखेगा market around 43200 के आसपास तो इतना आपको बड़ा target बन सकता है अगर market पूरा bullish momentum देता है निफ्टिय और बैंक निफ्टिय में दोनों में अगर शॉट को रिंगा तो तो इसी साब से buy का trade ले सकते हैं और अगर शॉट करना है तो शॉट करना है तो यह नीचे आने के बाद यह रेजिस्टंस है यह रेजिस्टंस है और यह र प्रेक करने के बाद आपको एक चार्प मिलेगा तो 42400 के आसपस आपको शॉट करना है आपका stop loss पर चोटा रहेगा around 60 point का the 460 के आसपस आपका stop loss रहेगा 60 point का और नीचे आपका पहला target रहेगा this one ठीक है 42200 तो 200 पॉइंट का आपको target मिल सकता है और उन पर 60 point का stop loss है one ठीक प्रेस्ट फूर के आसपस आपको risk reward ratio मिलता है लेकिन अगर gap up होता है अगर gap up होता है तो अच्छी बात है अगर gap up होने के बाद अगर यहाँ पर constant करके जोड़ से उपर अगर यह ब्रेक करता है तो 42850 यह फिल 42820 के आसपस भी आप कर सकते हो और आपको नीचे बाद 50-60 points stop loss रगाना है और वहाँ पे आपको अच्छा risk reward मिलेगा around 200-200 point मिल सकते तो चलो भी देखते अगर gap down होता है तो आप यहाँ पर देखते हो तो अगर यह यह resistance है यह resistance ठीक है तो इसके अगर आसपास वह open होता है ठीक है इसके आसपास यहाँ पर होता है उपर जाके फिर से अगर resistance वह लेता है ठीक है यह resistance लेकर फिर अगर उसका नीचे जाता है तो फिर से 42400 के आसपास आपको shot करना है उपर 60-70 के point का stop class लगा दो नीचे छोड़ दो 200 point के दिये ठीक है इस ताइप का trade आप कर सकते हो गर अगर नीचे आता है ठीक है अगर मार्केट यहां से पूरा नीचे आता है और यहां से फिर से यहां पर बहुत जबरतार सपोर्ट है तो यहां पे support लेगे फिर से उपर जाता है तो हमें मेरे आपको पहले बोलाए ठीक है 4200 के ऊपर आपको बाइक करना अगर अगर यह बोला अगर यह ब्रेक होता है यह बहुत बढ़ा राए लेगा तो लिगित लगता नहीं है यह यह बहुत पॉस्तिव में लाए आपको यह बेशनलेश पर आपको ट्राइब को अब्दिक ट्राइब टाइब के लोड फिल्लाओ अगर विल्सक्ति पहले तो लेगे इस दिस पर वे बागा लेटिस का आपको ट्रेक है तो ब्लीज इस फर्सक आर चूर कनस्थी किए और ओं स्थैं आवेस्योर अट्टिए कर दूरी